आपको हर दिन की क्लास हर दिन उसी दिन लाइव अटेंड करनी है। एनसीईआरटी खरीदो और एनसीईआरटी रिलेटेड पढ़ाई करो। ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि क्या नहीं पढ़ना है। मेरा जो टाइम टेबल है वो तुम्हारे टाइम टेबल से वेरी कर सकता है। सिलेक्शन चाहिए गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में, सीट चाहिए तो बायो में तो अच्छे नंबर आने ही चाहिए। मेरा ये क्वेश्चन गलत हुआ तो क्यों गलत हुआ, यानी कि फिर वो टॉपिक में प्रॉब्लम थी। तो ये एक ऐसा प्रोफेशन है कि जहां आपकी पढ़ाई नेवर एंडिंग है बेटा। हेलो हेलो हेलो, नमस्कार नमस्कार नमस्कार। I welcome all of you on this amazing platform of Physics Wallah. I am your very own Samapti ma'am. और आज हम क्या कर रहे हैं, पहली बात तो बधाई हो जितने भी बच्चे 10वीं से 11वीं में अच्छी तरीके से पास होके आ गए हैं, और जितने भी बच्चे Arjuna NEET 2024 के बैच में एनरोल कर चुके हैं। आज हम आप लोगों से कुछ, मैं आप लोगों से कुछ बातें करने वाली हूँ, आप लोगों को कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाली हूँ, कुछ ऐसी स्ट्रैटेजी बताने वाली हूँ जिससे आप अपने neet exam को एक बारी में क्रैक कर सकें। ठीक है, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए 11वीं कक्षा में, किस तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए कि बेटा पूरा सेशन स्मूथली निकले और आपको मौत ना आए। ठीक है, देखो शुरू करते हैं शुरू से। It is a big jump from 10th to 11th। आपने जितनी भी कक्षाएं बेटा अभी तक पढ़ी है, सबसे बड़ा जो जंप होता है बेटा, हमारे लिए भी था, आपके लिए भी होगा, वो 10वीं से 11वीं का होता है। एकदम से वक्त बदल जाते हैं। क्यों वक्त बदलते हैं बेटा? क्योंकि अभी तक आप छोटी छोटी सी किताबें पढ़ रहे थे, है ना, साइंस पढ़ रहे थे, अभी तक आप साइंस पढ़ रहे थे, और अब क्या होगा बेटा, अब आपकी Physics अलग हो गई, Chemistry अलग हो गई, बायोलॉजी अलग हो गई। पहला, पहले तो बेटा आपको यही देख के घबराहट हो जाती है कि आपकी तीन अलग अलग बुक्स हो चुकी हैं। ठीक है, और वैसे तो बायो की एक सिंगल बुक रहती है, पर उसमें Botany Zoology अलग अलग आप पढ़ोगे neet exam के लिए, आपके Botany की टीचर अलग, Zoology की टीचर अलग होंगे, राइट। तो ये एक बहुत बड़ा जंप है, लेकिन इस जंप से आपको घबराना नहीं है। देखो डिफिकल्टीज बहुत सारी आती जाएंगी, बट उसको मैनेज कैसे करना है उसके लिए आपको थोड़ी थोड़ी बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। ठीक है, यस, आपकी Physics अलग हो गई, आपकी Chemistry अलग हो गई, आपकी बायोलॉजी अलग हो गई है, लेकिन सबकी बैच के अंदर हर किसी सब्जेक्ट की क्लासेस आपकी जैसी भी शेड्यूल्ड होंगी, आपकी वैसी क्लासेस आपको मिल जाएंगी शेड्यूल के अकॉर्डिंग। आपका सबसे पहला काम है बेटा रेगुलरिटी, डिसिप्लिन। किसी भी काम को करने के लिए, किसी भी काम को करने के लिए डिसिप्लिन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और जब मैं डिसिप्लिन और रेगुलरिटी की बात कर रही हूँ, रेगुलरिटी का मतलब मैं कंसिस्टेंसी की बात कर रही हूँ। जब बैच बेटा शुरू होता है, और ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है, ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है कि बच्चे शुरू बिल्कुल बेटा जोश के साथ में करते हैं, बिल्कुल एनर्जी के साथ में करते हैं कि यार बिल्कुल बैकलॉग नहीं होने देंगे, बिल्कुल बैकलॉग नहीं होने देंगे, कुछ ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी, डेली का डेली पढ़ेंगे। पहले दिन बिल्कुल बेटा मोटिवेशन रहती है, लेकिन बेटा धीरे धीरे आते आते within a month, in fact I would say एक महीने के अंदर ही अंदर बेटा आप लोग क्या करते हो, डेली का डेली नहीं पढ़ते हो, कंसिस्टेंसी नहीं रखते हो, क्लास में रेगुलर नहीं आते हो, जिसकी वजह से आपके कुछ टॉपिक्स बैकलॉग हो जाते हैं और उन बैकलॉग्स को कवर करना आपके लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो बेटा पहला चीज जो आपको अपने दिमाग में रखना है जो शेड्यूल आपको डेली का डेली मिला हुआ है, Physics का Physics का, Chemistry का Chemistry का, Botany का, Zoology का, आपको हर दिन की क्लास हर दिन उसी दिन लाइव अटेंड करनी है। क्लास को डेली लाइव अटेंड करना है। क्लास के खुद के नोट्स और होमवर्क, क्लास में क्लास के नोट्स बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं कई बच्चों को देखती हूँ बेटा जो कहते हैं टॉपर नोट्स कुछ होते हैं। टॉपर नोट्स बेटा कुछ नहीं होते हैं, टॉपर नोट्स अपने खुद के होते हैं। आप किस तरीके से बेटा चीज़ों को धीरे धीरे समझ पाओगे जब आप क्लास में बैठ के रेगुलरली जो टीचर पढ़ा रहा है आप उसके खुद के नोट्स खुद क्लास में बनाओगे। ये नहीं है कि पीडीएफ मिल रहा है, हालांकि आपको पीडीएफ मिलेगा, बट आप पीडीएफ के भरोसे बेटा नहीं बैठेंगे। क्लास में खुद के नोट्स खुद लिख लिख के पढ़ोगे, बनाओगे, तो आपको वो चीज़ बेटा खुद की हैंडराइटिंग में लास्ट में रिवीजन करने में सबसे मदद करेगी। और जब मैं बोलती हूँ बेटा खुद के नोट्स ना, एक चीज़ और मैं आपको बोलूँगी कि बढ़िया तरीके से पढ़ाई करने के लिए लास्ट मोमेंट रिवीजन के लिए शॉर्ट नोट्स बहुत ज़्यादा काम आते हैं बेटा। शॉर्ट नोट्स बहुत ज़्यादा काम आते हैं। क्लास के नोट्स तो आप रेगुलरली बना ही रहे हो, एक चीज़ ध्यान रखो, क्योंकि बेटा आप ग्यारहवीं का ग्यारहवीं में पढ़ रहे हो, ट्वेल्थ का ट्वेल्थ में पढ़ोगे, तो आपके पास सफिशिएंट टाइम है। जब आप क्लास के नोट्स को बेटा बना लेते हो और जब आप रिवाइज करते हो, तो मैं हमेशा एक चीज़ सजेस्ट करती हूँ, एक नोटबुक रखो जहां पे आप ना बेटा रिवाइज जब कर रहे होते हो ना चीज़ों को, तो उसके फ्लो चार्ट्स के फॉर्म में, शॉर्ट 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 फॉर्म में, फ्लो चार्ट के फॉर्म में चीज़ों को लिखा करो। इससे क्या होगा ना बेटा, जब आप लास्ट मोमेंट पे किसी चीज़ को रिवाइज करने वाले हो और आपके पास कम टाइम बचा है, तो आप उन्हीं शॉर्ट नोट्स को देख के फटाफट से चीज़ों को क्विकली मेमोराइज कर सकते हो। ठीक है, होमवर्क आपका क्लास में जो आपको मिलेगा, मेक श्योर कि आप उस होमवर्क को करें। ठीक है, DPP, module and NCERT daily practice sheet आपको मिलेगी। प्रैक्टिस के लिए आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे जिसे आप डीपीपी बोलते हैं। आपने मॉड्यूल्स अगर खरीदे हैं, आपके पास मॉड्यूल्स होंगे। एनसीईआरटी, एनसीईआरटी की इंपॉर्टेंस बेटा मैं जितनी बोलूं उतनी कम है। ठीक है, आप ये डर रहे होगे कि मैम हमारी साइंस से हमारे तीन सब्जेक्ट्स अलग हो गए, बट बेटा मेरी बात अगर आप मानो, और बच्चों को ये लगता है कि मैम neet exam है मतलब कि कुछ बहुत तोप चीज़ें पूछते होंगे उसमें, बेटा मैं आपको और टीचर्स आपको पीवाईक्यूज कराएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराएंगे। जब भी आपका जो टॉपिक चल रहा होगा, जो चैप्टर चल रहा होगा वो खत्म हो जाएगा, या साथ के साथ आपको पीवाईक्यूज कराते हुए चलेंगे, जिससे कि आपको ये क्लैरिटी रहे कि पेपर कहाँ से पूछा जाता है, कहीं इधर उधर से नहीं आता, पेपर कहाँ से आता है, एनसीईआरटी से आता है। ठीक है, तो सबसे पहली बात तो ये कि आप एनसीईआरटी खरीदो, एनसीईआरटी खरीदो और एनसीईआरटी रिलेटेड पढ़ाई करो। बायोलॉजी में इसके क्या इंपॉर्टेंस है मैं आगे आपको बताती हूँ। प्लस डीपीपी आपको प्रैक्टिस करने के लिए जो टॉपिक आप बेटा जिस दिन पढ़ रहे हो उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस 10, 15, 20, 25 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे।
वो क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करनी है। मॉड्यूल अगर आपके पास है तो फिलहाल मैं आपको ये बोलूंगी कि बेटा मॉड्यूल की मुझे सबसे ज़्यादा बायोलॉजी में इंपॉर्टेंस दिखती है कि यार क्वेश्चन प्रैक्टिस, जितना ज़्यादा आप उनमें क्वेश्चंस दिए हुए हैं, जितना ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपका थ्योरी बेटा स्ट्रांग होगा। ठीक है, समझ में आई बात? तो हालांकि ये एक बहुत बड़ा जंप है, बट धीरे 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 कंसिस्टेंसी के साथ में, रेगुलरिटी के साथ में अगर आप पढ़ाई करेंगे तो बेटा आपका जो जर्नी है वो स्मूथ होगा। इसके अलावा आपको बेटा कौन सी बातों पे ध्यान देना है? इसके अलावा बायोलॉजी इन neet exam, ठीक है, बायोलॉजी इन neet exam, कई बच्चों को शायद neet का पैटर्न ना पता हो तो मैं थोड़ा बहुत आपको बता देती हूँ कि आपका neet exam जो होता है बेटा 720 मार्क्स का है, neet 720 मार्क्स का है। इसमें बेटा आप ऐसे डिवाइड कर सकते हो कि इसमें 360 नंबर जो होते हैं, 360 मार्क्स जो होते हैं ये बायो के होते हैं, 360 मार्क्स बायोलॉजी के हैं। और बायोलॉजी में जैसा कि बच्चों मैंने आपको बताया कि Botany अलग है और Zoology अलग है, राइट? Botany अलग है और Zoology अलग है, दोनों का इक्वल डिवीजन है बेटा। तो 360 को डिवाइड करोगे तो 180 मार्क्स का आपका Botany आएगा, 180 मार्क्स का आपका Zoology आएगा। ये बात पहले आपको समझ में आती है, राइट? बायोलॉजी का neet में इतना इंपॉर्टेंट रोल है कि आपका सिलेक्शन इस पे निर्भर करता है। 360 नंबर बेटा आपके बायोलॉजी के हैं, आप समझ सकते हो। अगर मैं आपसे बोलूं neet exam हर साल बेटा कट ऑफ बढ़ती जा रही है, राइट? हर साल बेटा कट ऑफ बढ़ती जा रही है और 600 प्लस मार्क्स जब आप स्कोर करोगे, 720 में से थोड़ा बहुत वेरिएशन आएगा, तभी आपका neet में आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज आप सोच सकते हो कि आपको मिलेगा, ठीक है। और वो, वो मार्क्स लाने के लिए बायो में अच्छे मार्क्स लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। आ, बेटा बैच में जब आप आओगे तो मैं आपको बताऊंगी कि सेक्शन ए सेक्शन बी का क्या कॉन्सेप्ट है, पेपर का क्या कॉन्सेप्ट है, वो मैं आपको क्लास में बताऊंगी जब आप क्लास में आएंगे। फिलहाल मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि neet exam में बहुत बड़ा इसका वेटेज है और बायो को पढ़ने का सबसे बेहतरीन, सबसे अच्छा तरीका, सबसे इजी तरीका है एनसीईआरटी। सबसे इजी तरीका है एनसीईआरटी। हाँ, क्लास को अटेंड करोगे तो क्लास के नोट्स प्लस एनसीईआरटी। बच्चे पूछते हैं मैम कौन सी बुक खरीदें, मैम कौन सी बुक खरीदें जिससे हमारी neet की प्रिपरेशन बायो की एकदम स्ट्रांग हो जाए। मैं कहती हूँ एनसीईआरटी। रेलेवेंट स्टडी करने का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। रेलेवेंट स्टडी का मतलब मैं कहती हूँ बेटा कि ये जानना, मैंने हमेशा से कहा है, ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि क्या नहीं पढ़ना है। क्योंकि बेटा बच्चा क्या करता है ना, अभी तुम 11th में हो, बड़ी जोश, बड़ी एनर्जी है, Physics पढ़ रहे हो, Chemistry पढ़ रहे हो, पढ़ रहे हो, पहले 10-15 दिन एकदम बेटा धमाकेदार तरीके से पढ़ते हो, जैसे चीजें ना शुरू में तो धीरे धीरे पेस होता है, फिर पेस बढ़ता है, तो जैसे वो पेस बढ़ता है ना तो तुम कोप अप करने में तुम्हें फिर थोड़ी दिक्कत आती है। अब हम स्टार्टिंग से कहते हैं बेटा बायो में अतिरिक्त के पीछे मत भागो, बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा पढ़ने के चक्कर में तुम क्या करते हो, जिन सब्जेक्ट्स को ज्यादा टाइम देना चाहिए Physics और Chemistry, उसको ज्यादा टाइम नहीं देते हो। और ये मैं आपसे बेटा जेन्युइनली ऑनेस्टली बोल रही हूँ कि शुरू से बेटा आप मेक श्योर करना, स्टार्टिंग से आप ये बेटा इंश्योर करना कि आपका जो टाइम डिवीजन है कभी भी बेटा तीनों सब्जेक्ट के लिए इक्वल नहीं हो सकता। आपको Physics और Chemistry को ज्यादा टाइम देना पड़ेगा कंपेयर टू बायोलॉजी। बायो के कंपैरिजन में Physics Chemistry को ज्यादा टाइम देना पड़ेगा क्योंकि ये सब्जेक्ट की डिमांड है। और इसको आप ज्यादा टाइम कब दे पाओगे बेटा, जब तुम बायो में रेलेवेंट चीजें पढ़ोगे। बायो में रेलेवेंट चीजों का पढ़ने का मतलब क्लास के नोट्स और एनसीईआरटी। हम क्लास में जब पढ़ाते हैं, हालांकि एनसीईआरटी बेस्ड ही आपको पढ़ाते हैं जो आपके neet exam में पूछा जाता है, कुछ दो चार पांच परसेंट बेटा एक्स्ट्रा चीजें बताते हैं। वो एक्स्ट्रा चीजें इसलिए बताते हैं ताकि टॉपिक की क्लैरिटी रहे, ठीक है, इसीलिए थोड़ा बहुत अतिरिक्त चीजें बताते हैं। अदरवाइज बेटा क्लास में पढ़ाई भी एनसीईआरटी बेस्ड होगी। तो रेलेवेंट पढ़ने की इंपॉर्टेंस ये है कि बेटा आप टाइम मैनेज कर पाओगे, आप पूरे दिन भर में टाइम डिवाइड कर पाओगे। बात समझ रहे हो बेटा? देखो टाइम टेबल आप बोलते हो, क्लास में भी जाती हूं मैं तो बच्चे बोलते हैं मैम टाइम टेबल बना के दे दो कि मैम टाइम टेबल क्या होना चाहिए। अब बेटा देखो ये तो एक बहुत सब्जेक्टिव सी बात है, मेरा जो टाइम टेबल है वो तुम्हारे टाइम टेबल से वेरी कर सकता है, तुम्हारा तुम्हारे फ्रेंड से वेरी कर सकता है। मैं किसी और टाइम पे उठती हूँ, तुम किसी और टाइम पे उठते हो। हो सकता है मैं मॉर्निंग पर्सन हूँ, हो सकता है तुम नाइट पर्सन हो, है ना। तो ऐसा कुछ फिक्स ऐसे नहीं होना चाहिए कि मैं सात से आठ पढ़ूंगी, फिर मैं आठ से सवा आठ वॉशरूम जाऊंगी, फिर सवा आठ से मेरा एकदम टाइट शेड्यूल नहीं बनाना है बेटा। ऐसा नहीं बेटा, चीजों को अपने लिए आसान बनाना है, ठीक है। क्या करते हो तुम लोग, मल्टीपल स्ट्रैटेजी बना लेते हो। मैंने ये आगे बात कही भी हुई है कि मल्टीपल स्ट्रैटेजी नहीं बनाना, इसमें मैं आती हूँ। तो टाइम टेबल ऐसा कुछ बहुत हार्ड एंड फास्ट नहीं होना चाहिए बेटा कि आठ से सवा आठ मेरे को ब्रेकफास्ट करना है, यहां से यहां मुझे ये करना है, नहीं। बट टाइम टेबल का मेरे कहने का मतलब है ना बेटा, आप एक दिन को ना अपने डिवाइड कर लो, आप अपने एक दिन को डिवाइड कर लो कि मेरे को इस एक दिन में Physics पढ़नी है, Zoology पढ़नी है। हो सकता है जो तुम्हारी दो क्लासेस बेटा लगी हुई है ना, तुम वो दो, दो सब्जेक्ट तो पढ़ ही रहे हो, अपार्ट फ्रॉम दैट जो पीछे का पढ़ा हुआ है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, उन सब्जेक्ट्स को तुम लिख लो। तो टाइम फ्रेम मत रखो ऐसे करके कि मुझे फिक्स ऐसे ऐसे करना है, बट तुम एटलीस्ट सब्जेक्ट टॉपिक्स की क्लैरिटी रखो, ठीक है। और एकदम से शुरू से बेटा अपने ऊपर बहुत ज्यादा बोझ नहीं डालना।
अपने ऊपर बहुत ज्यादा अगर शुरू से बोझ डाल दोगे ना बेटा तो प्रॉब्लम में आ जाओगे। क्योंकि बेटा क्या होता है पता है, अगर हम अपने लिए बहुत बड़ा एक टारगेट रख लेते हैं तो बहुत बड़े टारगेट को आप अचीव नहीं कर पाओगे, और बहुत बड़ा टारगेट जब अचीव नहीं होगा तो बेटा फिर मौत आएगी, फिर दुख होगा और ज्यादा डिमोटिवेशन होगी। तो आप क्या करोगे ना बेटा, स्मॉल गोल्स बनाओगे। आप क्या करोगे, स्मॉल गोल्स बनाओगे, छोटे छोटे गोल्स बनाओगे। जब इनिशियली आप छोटे छोटे गोल्स बनाओगे और उसको अचीव कर पाओगे तो पॉजिटिविटी आएगी, मोटिवेशन आएगी कि नहीं यार अब मैं अपने गोल्स को ना थोड़ा बड़ा कर सकती हूँ। जब एक्सरसाइज करना स्टार्ट करते हैं तो एक दिन में दो घंटे एक्सरसाइज नहीं करते हैं, धीरे धीरे आपका ट्रेनर भी आपको बेटा धीरे धीरे आपकी बॉडी को उसके यूज टू कर रहा होता है, तो पहले थोड़ी कम, फिर धीरे धीरे आप उसको बढ़ाते हो। वही सेम चीज आपको पढ़ाई के साथ करनी है, छोटे छोटे गोल्स बनाओ, दिन में क्या करना है उसकी क्लैरिटी होनी चाहिए। आज के डेट पे मैं कोई काम कर रही हूँ ना बेटा, तो मेरे दिमाग में भी क्लैरिटी होती है कि मेरे को अपने दिन में इस इस चीज को इतना इतना टाइम देना है। और पता क्या होता है बेटा, मैं जब लिख लेती हूँ ना कि मेरे को ये ये चीजें करनी है, तो मैं उसको अच्छी तरीके से ना कंप्लीट कर पाती हूँ, अचीव कर पाती हूँ, क्योंकि मुझे आइडिया होता है कि यार मैंने अपने दिन को ऐसे डिवाइड कर दिया। तो तुम भी वो चीज करना, देखना ये तुम्हारे लिए बहुत यूजफुल होगा, ठीक है। छोटे छोटे गोल्स बनाने, बहुत ज्यादा ओवरलोड नहीं करना है अपने आप को। रेलेवेंट पढ़ाई करनी है, स्पेशली बायो के केस में। बार बार बोलती हूँ क्या नहीं पढ़ना है उसको बहुत ज्यादा ध्यान देना, ताकि Physics Chemistry जो थोड़े से बच्चों को कंपेरेटिवली डिफिकल्ट लगते हैं, इसके चक्कर में ये नहीं है कि बेटा बायो को इग्नोर कर दो, बायो को इग्नोर करोगे नहीं चलेगा। neet exam में सिलेक्शन चाहिए, सिलेक्शन चाहिए, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में सीट चाहिए, तो बायो में तो अच्छे नंबर आने ही चाहिए, तो बायो को तो इग्नोर करने का नहीं बेटा, ठीक है। टेस्ट एनालिसिस, पढ़ाई सब लोग करते हैं और टेस्ट से घबराते हैं और टेस्ट नहीं देते हैं, सोचते हैं टेस्ट में गंदे नंबर आएंगे तो डिमोटिवेशन होगी, और सोचते हैं टेस्ट नहीं दिया तो बहुत महान काम किया बेटा। नहीं, टेस्ट देने से क्या फायदा होगा, प्रैक्टिस होगी, वीक पॉइंट्स पता चलेंगे, कौन सी जगह पे मिस्टेक कर रहे हो पता चलेगा। एनालिसिस करनी है कि मेरा ये क्वेश्चन गलत हुआ, मेरा ये क्वेश्चन गलत हुआ तो क्यों गलत हुआ, यानी कि मेरे वो टॉपिक में प्रॉब्लम थी, मेरा एप्लीकेशन स्ट्रांग नहीं है, मेरे को किस टॉपिक को इंप्रूव करने की जरूरत है, मुझे किस सब्जेक्ट को इंप्रूव करने की जरूरत है। और एक चीज बेटा, किसी और से कंपेयर नहीं करना है कभी कि इसके इतने मार्क्स है उसके उतने मार्क्स है, नहीं बेटा, सबकी शुरुआत का जो लेवल होता है वो अलग होता है बेटा। मैं हो सकता है इस लेवल से शुरू कर रही हूँ, कोई और बच्चा यहां से शुरू कर रहा है, ठीक है ना। तो तुम्हें अपने लेवल को अपने अपने से अपने आप को कंपेयर करना है, पहले टेस्ट में कितने आए, दूसरे में तुमने इंप्रूव किया कि नहीं, तो तुम्हारा ग्राफ बेटा ऐसे जाना चाहिए, तुम्हारा खुद का ग्राफ ऐसे जाना चाहिए, किसी और ने कितना स्कोर किया इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। टेस्ट देना है बेटा, थोड़े कम नंबर आएंगे, क्या प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। धीरे धीरे अपने स्कोर को इंप्रूव करना है, टेस्ट देना बहुत जरूरी है, उसकी एनालिसिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है।
और एक चीज मैंने क्या लिखी है, नो मल्टीपल स्ट्रैटेजी। हर बार बेटा तुम, हर बार मैं क्लास में भी लेती हूँ, मैं मोटिवेट कर दो, मैं मोटिवेट कर दो। एक तो बेटा self motivation is the best motivation, self motivated रहो। मैं आज तुम्हें मोटिवेट कर दूंगी, कल दो दिन तक तुम मोटिवेटेड, फिर दुखी। मोटिवेशन किससे आती है पता है तुम्हें? जब तुम अच्छा नंबर लाओगे तो खुद सच्ची सच्ची बताना, जब तुम्हारे खुद के अच्छे नंबर आने लगते हैं तो खुद ही खुशी फील होती है, पढ़ने का मन करता है। गंदे नंबर लेके आओगे, पढ़ाई नहीं करोगे तो डिमोटिवेट हो जाओगे। तो अपने स्कोर जब इंप्रूव होते हुए देखोगे तो खुद ही मोटिवेशन आएगी बेटा। मल्टीपल लोगों से स्ट्रैटेजी नहीं पूछनी है, मल्टीपल स्ट्रैटेजीज नहीं बनानी है कि इसकी भी स्ट्रैटेजी देख लेता हूँ, यूट्यूब पे सर्च कर रहे हैं स्ट्रैटेजी वीडियो, ठीक है, इसकी भी देख लेता हूँ, उसकी भी देख लेता हूँ, और किसी की भी नहीं फॉलो कर पाओगे। मल्टीपल स्ट्रैटेजी नहीं बनानी है, क्लैरिटी होनी चाहिए दिमाग में, क्लैरिटी होनी चाहिए मेरा गोल क्या है और मेरे को यही डायरेक्शन में चीज़ों को करना है, ठीक है। उसमें थोड़ी बहुत प्लस माइनस इंप्रूवमेंट्स कर सकते हो, बट नो मल्टीपल स्ट्रैटेजी। समझ में आई बात? ठीक है, ये कुछ कुछ चीज़ें I think जो आपको हेल्प करेंगी आपकी ग्यारहवीं कक्षा में। तो बेटा कंसिस्टेंसी के साथ में पढ़ाई करनी है, डिसिप्लिन के साथ में पढ़ाई करना है। I know it is a big jump but we all are there. हम आपसे डबल मेहनत करेंगे और शायद आप हमसे और ज्यादा मेहनत करेंगे उससे, ठीक है। ये सोच के बैठो कि थ्रू आउट द सेशन खूब सारी पढ़ाई, खूब सारी पढ़ाई, खूब सारी मस्ती, सब कुछ होने वाला है, ठीक है। neet exam को आपको यही दिमाग में बैठ, मतलब सोचना है बेटा कि मेरे को एक ही बार में क्रैक करना है। टीचर जो आपको बोलता है बेटा उस चीज़ को फॉलो करने की कोशिश करो, आपका हम हमेशा अच्छा ही चाहेंगे, ठीक है। और बस डे वन में जो एनर्जी है वो अंत तक वही एनर्जी मेंटेन होनी चाहिए, जो डे वन में थी वो लास्ट तक वही मेंटेन होनी चाहिए। कभी कभी बाई चांस अगर आपको लगता है कि यार डेली का डेली नहीं पढ़ पाया, तो बेटा जो टाइम टेबल है उसमें अपने बैकलॉग्स के लिए भी एक शेड्यूल बना दो कि मैं कैसे फिट करूं कि मेरा बैकलॉग भी साथ के साथ कवर हो जाए, ठीक है। मैं आपको बेटा जेन्युइनली बोल रही हूं, अगर दिल से जेन्युइनली पढ़ाई करोगे, जेन्युइनली इस चीज को फॉलो करोगे, NEET is not that difficult बेटा। और इसीलिए मैंने ये एक सवाल लिखा हुआ है, is life going to be super easy after NEET exam? तो देखो ये सच्चाई बताने के लिए है। हमारे टाइम पे हमें कोई बताता तो मुझे बेहद खुशी होती, क्योंकि आ, सच जानना ज़रूरी है ऑब्वियसली। और सच्चाई ये है बेटा कि NEET exam is one of the one of the easiest exam जो तुम दे रहे हो। हम उसको खुद डिफिकल्ट बना देते हैं बेटा, हम उसको खुद डिफिकल्ट बना देते हैं दूसरों से पूछ पूछ के। तुम्हारे भाई बंधु कहने लगेंगे बहुत डिफिकल्ट है भाई जिन्होंने एग्जाम दिया है, पढ़ाई नहीं की तो डिफिकल्ट तो लगेगा, है ना। तो बेटा क्या one of the easiest exam है, बस उसके लिए थोड़ी प्लानिंग चाहिए, टाइम मैनेजमेंट चाहिए। जो आप टाइम मैनेजमेंट बेटा एग्जाम देते देते सीख जाओगे कि टाइम कैसे मैनेज करना है, ठीक है। हम आपको बताते रहेंगे टाइम कैसे मैनेज करना है। One of the easiest exam. और ऐसा नहीं है बेटा बिल्कुल कि मेडिकल कॉलेज में चले गए तो बस अब कुछ पढ़ाई नहीं करनी। बेटा क्या बनने वाले हो? You all are future doctors. क्या बनने वाले हो मेरे साथ बोलो, you all are future doctors. और डॉक्टर्स बेटा किस क्या करते हैं ये तो सबको पता है डॉक्टर्स क्या करते हैं, ठीक है। तो दूसरों की लोगों की जान बचाओगे तुम लोग, है ना। भगवान के बाद बोलते हैं डॉक्टर्स हैं, तो ये एक ऐसा प्रोफेशन है कि जहां आपकी पढ़ाई नेवर एंडिंग है बेटा, ठीक है। और प-, ऐसा नहीं सोचना है कि लाइफ किसी की इजी नहीं होती, बट येस एक टीचिंग हमेशा पढ़ना पड़ता है और आप डॉक्टर बनने वाले हो, हमेशा पढ़ना पड़ेगा। तो अपने दिमाग में बेटा ये चीज़ लेके चलो कि मैं जिस प्रोफेशन में एंटर करने के लिए जा रही हूँ या जा रहा हूँ, वो मेरी बहुत सारी मेहनत डिमांड करता है, मेरा हार्डवर्क डिमांड करता है, मेरा टाइम डिमांड करता है, ठीक है। तो अपने दिमाग में ये चीज़ हमेशा रखो बेटा कि मुझे टाइम देना है, और जो चीज़ हमें करने में बेटा मज़ा आता है ना, जो चीज़ हमें अच्छी लगती है, उसको टाइम देने में भी तुम्हें मज़ा आएगा। तो तुम्हारे नाम के आगे डॉक्टर लग जाएगा, तुम्हारे पेरेंट्स कितने प्राउडली बोलेंगे कि मेरा बच्चा डॉक्टर है, है ना। तो अपने दिमाग में क्लैरिटी रखो कि अभी तो ये शुरुआत है और आगे हमें खूब मेहनत करनी है, क्योंकि हम डॉक्टर बनने वाले हैं, हम लोगों की सेवा करेंगे, हम लोगों की जानें बचाएंगे, ठीक है। तो उसी मोटिवेशन के साथ में बेटा पढ़ाई करेंगे, उसी कंसिस्टेंसी के साथ में पढ़ाई करेंगे। और इतनी सी बात कह के मैं आपसे सीधे बेटा बैच में मिलूंगी। बहुत एक्साइटेड हैं हम लोग आप लोगों के लिए, और आप लोगों को भी बहुत एक्साइटेड होना चाहिए। 11th की पढ़ाई किस तरीके से कमाल तरीके से हम करने वाले हैं। तो मिलते हैं बेटा बैच के अंदर। Thank you very very much.